तेल निर्यातक संगठन OPEC और रूस समेत सहयोगी देशों ने सोमवार को वैश्विक स्तर पर तेल सप्लाई में हल्की कटौती का निर्णय ले लिया है। यह फैसला वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में मंदी की आशंका के बीच तेल के दाम में आ रही नरमी को देखते हुए किया गया है। इस निर्णय के तहत तेल उत्पादक देश अक्टूबर महीने के लिए एक लाख बैरल प्रतिदिन की कटौती करेंगे। इससे पहले पिछले महीने सऊदी अरब के ऊर्जा मंत्री ने कहा था कि OPEC और सहयोगी देश तेल उत्पादन में कभी भी कटौती कर सकते हैं। अक्टूबर महीने के लिए कटौती OPEC और सहयोगी देशों के चार दशमलव तीन आठ करोड़ बैरल प्रतिदिन का एक छोटा सा हिस्सा है। इस घोषणा के बाद तेल की कीमतों में उछाल आया। अमेरिकी कच्चा तेल तीन दशमलव तीन प्रतिशत उछलकर नवासी दशमलव सात नौ डॉलर प्रति बैरल पर जा पहुँचा। वहीं अंतर्राष्ट्रीय मानक ब्रेंट crude तीन दशमलव सात प्रतिशत बढ़कर छियानवे दशमलव पाँच जीरो डॉलर प्रति बैरल पर पहुँच गया। उधर कोलंबिया विश्वविद्यालय के ऊर्जा नीति विशेषज्ञ जेसन बोर्डफ ने ट्वीट कर लिखा कि प्रतिदिन तेल की मात्रा में कटौती काफी कम हो सकती है, लेकिन आज की कटौती से संदेश स्पष्ट है। OPEC और उसके सहयोगी देशों को लगता है कि कच्चे तेल के दाम काफी नीचे आ गए हैं। OPEC ने यह भी कहा है कि वह बाजार की जरूरतों के अनुसार उत्पादन को समायोजित करने के लिए पाँच अक्टूबर को होने वाली बैठक का आयोजन पहले कर सकता है। Bureau report, market times TV.